Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र BA 1st semester में है, BA 1st, 1st semester, ठीक है, फर्स्ट सेमेस्टर में है, और उनके लिए हम लेके आए हैं Sociology का, Sociology का paper है। इसमें हम आपको देखेंगे ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है और यहाँ से क्वेश्चन बनता है। देखो हमसे इस प्रकार से पूछेगा कि भारत में आधुनिक समा, आ, कह सकते हैं समाजशास्त्री विचारधाराओं का विकास किस प्रकार हुआ है। आपसे ये पूछेगा कि भारत के अंदर जो आधुनिक समाजशास्त्री हैं उनका जो विचारधारा थी उसका विकास कैसे हुआ है, कितने प्रकार से हुआ है और किस प्रकार से हुआ है। हम आज की वीडियो में बस ये देखेंगे कि जो समाजशास्त्री है उनकी विचारधाराओं का विकास के बारे में, ठीक है। तो लास्ट तक इस वीडियो में देख रहे बने रहना है। और देखो मैं आपको सिंपल तरीके से याद करा दूंगा और आज के बाद कभी आप भूलेंगे नहीं, इस क्वेश्चन को सिंपल तरीके से याद कराएंगे, ठीक है। तो आप चैनल को पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। और if आप इस नोट्स को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, टेलीग्राम पर इसको दे रखा है, जाको जाके सारे लिंक दे रखे हैं PDF के, आप वहां जाके डाउनलोड कर लेना और आसानी से पढ़ सकते हैं, ठीक है बेटा। अब यहाँ आप ध्यान से देखेंगे सभी लोग कि भारत में आधुनिक समाजशास्त्री विचारधारा का विकास किस प्रकार हुआ है। तो यहाँ बोला गया है कि भारत में, देखो भारत में आधुनिक सामाजिक चिंतन का सूत्रपात, ठीक है, महात्मा गांधी, अरविंद घोष, बाल गंगाधर तिलक, एम एन राय, आचार्य नरेंद्र देव, डॉक्टर अंबेडकर, पंडित जवाहरलाल नेहरू, विनोबा भावे आदि के विचारों से हुआ है। अब देखो यहाँ सिंपल दे रखा है उसने कि जो भारत में आधुनिक सामाजिक चिंतन का जो सूत्रपात महात्मा गांधी, अरविंद घोष, बाल गंगाधर तिलक, रामायण राय, मतलब सारे याद करने की जरूरत नहीं है, मतलब इसमें से 4 से 5 लिख देना, बाकी आदि लगा देना, ठीक है। नरेंद्र घोष, डॉक्टर अंबेडकर, पंडित जवाहरलाल नेहरू आदि से हुआ है, बस इतना लिख देना, आदि विचारों से हुआ है। यहां तक लिखेंगे। जैसे समाजशास्त्री, देखो कह रहा है जिसे समाजशास्त्री विचारधारा के रूप में आगे बढ़ाने का जो कार्य है, मतलब जिसे समाजशास्त्री विचारधाराओं के रूप में आगे बढ़ाने का जो कार्य है वो डॉक्टर जी एस घुरिये जो थे, और बहुत सारे हैं। उसके बाद और के बाद में यहाँ बोला है हर्बर्ट कह सकते हैं रिजले, हर्बर्ट रिजले थे, और यहाँ डॉक्टर देखो हटन थे, डॉक्टर एम एस एम कह सकते हैं एम एन श्रीनिवास थे, डॉक्टर राधा कमल, ठीक है, राधा कमल मुखर्जी थे, आदि आदि लगा दो, सब पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस सारा कुछ करने की जरूरत नहीं, आदि ने किया, मतलब सारे थोड़ी याद कर पाएंगे हम लोग, मतलब इसमें से 3 से 4 के नाम लेना है और उसमें बाद में आदि लगा देना है, आदि ने किया। अब देखो आदि ने किया, उसके बाद में हम यहां से पढ़ेंगे आदि ने किया, बाकी इसको सब छोड़ देंगे, मतलब पढ़ने की जरूरत नहीं है, मतलब यहाँ से 4 से 5 वैज्ञानिक के नाम, उसके बाद छुट्टी। उसके बाद हर्बर्ट जो रिजले थे, ठीक है, हर्बर्ट रिजले ने डॉक्टर हर्बर्ट और, और उसके बाद और भी थे, ठीक है, जिसका नाम था मंजूरदान कह सकते हैं, मन, मंजुमदान, मंजुमदार थे, उन्होंने क्या किया, मंजुमदार ने भारत, देखो कह रहा है भारतीय जाति व्यवस्था का व्यापक अध्ययन किया करके जब भारतीय जो जाति थी, भारतीय जाति व्यवस्था थी, उसका व्यापक अध्ययन किया और अध्ययन करने के बाद क्या किया उन्होंने, करके वहां की सामाजिक संरचना को स्पष्ट करने का प्रयास किया। उनकी जो सामाजिक समाज की जो संरचना थी उसको स्पष्ट करने का प्रयास किया। और उसके बाद में उन्होंने कहा कि जो उसके बाद में एक और वैज्ञानिक आए जिसे हम कर्वे कह सकते हैं, सिंपल कर्वे बोलिए, ठीक है, कर्वे बोल सकते हैं या फिर इरावती कर्वे कह सकते हैं, तथा और एक और थे के एम कपाड़िया, ठीक है। तो उनने विवाह, परिवार, नातेदारी जैसी व्यवस्थाओं या फिर संस्थाओं, ठीक है, की विस्तृत अध्ययन किया। उन्होंने कहा एक विवाह हुआ, ठीक है, परिवार बना, नातेदारी जैसी संस्था बनी, उन्होंने उन संस्थाओं का अध्ययन किया और अध्ययन करने के बाद में जो मंजू कह सकते हैं मंजुमदार थे, उन्होंने अपनी जाति व्यवस्था, उन्होंने क्या किया मंजूमदार ने, उन्होंने कहा कि जाति व्यवस्था ग्रामीण भारत एवं मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश और बंगाल के जनजाति, ठीक है, समझो के बारे में काफी कुछ लिखा। उन्होंने उन जनजातियों के बारे में लिखा, उत्तर प्रदेश की जनजातियों के बारे में कि भाई ऐसी जनजाति निवास वहां करती है, ऐसी जाति निवास यहाँ करती है, ठीक है, भारत के इस कोने में, ऐसे उन्होंने बताया। और इसी प्रकार श्रीनिवास थे जो डॉक्टर एम एस एन श्रीनिवास, उन्होंने क्या बताया, उन्होंने बताया कि सामाजिक परिवर्तन की प्रकृति को समझने का प्रयास किया और संस्कृतिकरण एवं पश्चिमीकरण जैसी अवधारणाओं का विकास किया। डॉक्टर श्यामचरण दुबे और डॉक्टर डॉक्टर ए आई देसाई ने क्या कहा, उन्होंने उन्होंने कहा कि जो ग्रामीणीय समाज है उसकी प्रकृति को, उसकी जो ग्रामीण जो समाज था, ग्राम जो ग्रामीण में मतलब ग्राम में रहने वाले, ग्रामीण मतलब गांव में रहने वाले जो लोग थे, समाज के लोग थे, उनकी प्रकृति को समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से समझने का प्रयास किया। उन्होंने कहा कि भाई अब क्या किया, जो देसाई थे उन्होंने ग्रामीण समाज के जो लोग थे उनकी प्रकृति को, उनके रहन सहन को समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से समझने का प्रयास किया। उसके बाद में डॉक्टर राधा कमल जो मुखर्जी थे, उन्होंने क्या कहा, उन्होंने अपने अपनी भाषा में लिखा कि जो आर्थिक अर्थशास्त्र है, अर्थशास्त्र का संस्थापक सिद्धांत प्रतिपादन किया था इन्होंने कि अर्थशास्त्र का संस्थापक जो संस्थापक सिद्धांत था वो राधा कमल मुखर्जी ने दिया था। और उन्होंने अपने उस सिद्धांत में बोला, उन्होंने देखो उन्होंने बताया कि सामाजिक मूल एवं परंपरा आर्थिक जीवन को काफी प्रभावित करती है। जो सामाजिक मूल और परंपराएं होती हैं वो आर्थिक जीवन को काफी प्रभावित करती हैं और उन्होंने मूल्यों के समाजशास्त्र के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान दिया। अब उल्लेखनीय योगदान देने के बाद बाद उन्होंने डॉक्टर डी पी मुखर्जी ने अर्थशास्त्र से संबंधित प्राचीन ज्ञान को इतिहास और समाजशास्त्र से जोड़ने का महत्वपूर्ण कार्य किया। उसके बाद में डॉक्टर योगेंद्र सिंह ने भारतीय परंपराओं के आधुनिकीकरण पर अपने विचार प्रस्तुत किए और उनके बाद प्रस्तुत करने के बाद में क्या हुआ, उन्होंने सिंपल कह दिया कि भारत, देखो यहां बोला गया है भारत में, यहां बोला गया है भारत में समाजशास्त्र के विकास में उपरोक्त विद्वानों की अतिरिक्त डॉक्टर पी एच प्रभु और डॉक्टर योगेश अटल और pro, professor M S A Roy और doctor R A R N Saxena, doctor Brajraj Chauhan आदि विद्वानों की महत्वपूर्ण योगदान रहा है। समझ रहे हो, समाजशास्त्र के विकास में। तो कैसे कैसे विकास हुआ, उन्होंने बस विकास के बारे में बताया कि गांव में समाजशास्त्र में ऐसी प्रॉब्लम थी, मतलब यहाँ के ऐसे ऐसे लोग रहा करते थे, ऐसी जनजाति ऐसे रहा करती थी। उन्होंने भारत के अंदर जो समाजशास्त्र मतलब समाज जो लोग रह रहे हैं उनके विकास के बारे में बताया, कैसे कैसे विकास का डेवलप हुआ है और वो लोग कैसे सहन, रहन सहन है उन लोगों का, ये इस क्वेश्चन में पूरा प्रोसेस किया गया था। तो मैंने आपको सिंपल बता दिया, आप इस तरीके से इसको याद कर लेंगे, एक दो बार इस वीडियो को देखेंगे आपको सब याद हो जाएगा। तो सभी छात्रों से कहना चाहूंगा कि Paper Hacker यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, दोस्तों को शेयर कर दें। Thank you for watching this video. Bye bye दोस्तों।